लास्ट वीडियो में हमने देखा था रिफ्रैक्शन। चलो फाइनली अब लेंस बनाने का टाइम आ चुका है। लेंस हमने देखा था कितने टाइप का होता है, मगर लेंस से रिफ्रैक्शन कैसे होगा, दो सरफेसेस हैं, कहां फाइनल इमेज बनेगी। लगता तो बड़ा सिंपल है देख के कि सामने से अब रेज आई और आंखों में चली गई, मगर भाई कहानी बहुत कॉम्प्लेक्स है। चलो इस कॉम्प्लेक्स कहानी को बनाते हैं आसान और पढ़ते हैं Lens Maker's Formula, बहुत ही ज्यादा important है। और जब बात होती है लेंस मेकर्स फॉर्मूले की, तो उस केस में हमारे पास, अभी मैं अजम्पशंस आपको बताऊंगा। अभी ये मान लो कि हमारी ऑब्जेक्ट जो है वो पॉइंट साइज की है, ठीक है। अब ये पॉइंट साइज की पहले डायग्राम को समझना जरूरी है। एक बार डायग्राम समझ गए तो इस डेरिवेशन में कुछ भी नहीं है, बाबा जी की दो तीन बूटीज तुम्हारा सारा काम खत्म कर देंगी। चलो सबसे पहले तो एक अपने पास पॉइंट साइज की ऑब्जेक्ट है। अब इस ऑब्जेक्ट से चलेंगी रेज, ठीक है। अब ये रे यहां पर आई, हम लोग को जो दिखता है बहुत सिंपल, मगर एक्चुअली में इस लेंस के पास दो सरफेसेस हैं। एक ये आगे वाली सरफेस है एक्स पी वन वाई और दूसरी वाली सरफेस है एक्स पी टू वाई। यहां पर रिफ्रैक्शन दो बार होगा, एक बार एयर से ग्लास के अंदर या मटेरियल के अंदर रेज आएंगी और दूसरी बार मटेरियल से बाहर की तरफ वो रेज जाएंगी। तो यहां पर जब दो रिफ्रैक्शन होंगे तो रिफ्रैक्शन तो तब पता चलेगा रे कहां जा रही है जब नॉर्मल बनेगा। और इसके लिए अपन ने यह सीखा था कि जब भी आपके पास कोई कर्व्ड सरफेस हो तो कर्व्ड सरफेस में या स्फीयर हो तो उसमें जो रेडियस होती है वो सरफेस पर नॉर्मल होती है, और रेडियस हमेशा कहां से आती है, सेंटर से, और उस सेंटर को अपन क्या बोलते थे, सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो यहां पर हम ये मान रहे हैं कि ये जो हमारी पहली वाली सरफेस है ये कोई ऐसे बहुत बड़े से स्फीयर का पार्ट होगी और उसका सेंटर है ये। तो यहां से जो ये रे आई, ठीक, बहुत आसान डायग्राम दूंगा इसके बाद, मगर पहले कॉम्प्लिकेटेड वाला तुम्हारी किताब वाला समझ लो, इसके बाद वाला बहुत आसान होगा। और इतना कॉम्प्लिकेटेड अपन पेपर में नहीं बनाने वाले, बना दो तो कोई दिक्कत नहीं है, मगर जबरदस्ती इतना कॉम्प्लिकेशन करने की कोई जरूरत ही नहीं है। तो ये आपके पास आ गई इंसिडेंट रे, और ये आपने यहां से पहला वाला सरफेस है, इसीलिए पहले वाले सरफेस की सेंटर से आपने जो लाइन ज्वाइन करी ये बन जाएगी आपका नॉर्मल। अब रे तो जा रही थी सीधी ऐसी, मगर क्योंकि ये अब डेंसर मीडियम में जा रही है, म्यू टू डेंसर है, म्यू वन रेयरर है, हम यही मान के चल रहे हैं, नहीं तो फिर हमारी प्रॉपर्टीज बदल जाती हैं, वो अपन आगे सीखेंगे, वो भी करेंगे, चिंता मत करो। तो अगर म्यू वन से आप म्यू टू आ रहे हो, आप रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में आ रहे हो, तो रे जा रही थी सीधी, ऐसी नहीं जाएगी, ये टुवर्ड्स नॉर्मल बैंड हो जाएगी। अब अगर आप देख पाओ यहां पर, तो ये बहुत पिद्दू सी ऐसा ये वाला जोन, इस वाले जोन में ये रे ऐसी बैंड हो गई नीचे की तरफ। जब ये बैंड हुई, अगर ये दूसरी सरफेस एक्स पी टू वाई नहीं होती, अगर एक्स पी टू वाई नहीं होती तो ये रे रेड वाले पाथ को फॉलो करके यहां पर आ जाती, मतलब कि यहां पर बैंड हुई और ये सीधे यहां आ गई। अगर सिर्फ पहली सरफेस होती तो।
मगर हुआ क्या, अच्छा एक बात तो ये हो गई, दूसरी एक रे अपन ने बिल्कुल स्ट्रेट निकाली, ये देखो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जा रही है तो बिल्कुल बिना डिविएटेड सीधी चली जाएगी। तो अल्टीमेटली ओ की जो इमेज बन रही है वो बन रही है I one पे, किसके कारण? सिर्फ पहली वाली सरफेस के कारण। ये लेंस अपन बहुत थिन ले रहे हैं, ये जो रेडियस है ये अपने पास रेडियस ऑफ कर्वेचर हो गई, ये जो डिस्टेंस है जहां पर इमेज बन रही है वो we one distance है, ऑब्जेक्ट जो रखा हुआ था वो you distance पर था, वो लेना मुझे चाहिए था पी वन से, मगर मैंने बोल दिया कि lens is very thin assumption के अकॉर्डिंग, तो अजम्पशन के according lens is very thin, इसीलिए मैं यहां पी वन से निकालूं डिस्टेंस या फिर बी सेंटर से निकालूं, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अपन लोग इसीलिए हमेशा हर चीज सेंटर से निकालेंगे और अजम्पशन मेंशन कर देंगे। क्या अजम्पशन मेंशन कर देंगे? The lens is very thin, बस इसके बाद कोई मार्क्स नहीं काटेगा आपके, और अगर काटेगा तो वो आपसे खुन्नस खा के बैठा है, क्योंकि लॉजिकली आपने ये बता दिया कि मैं P1 से लूं, P2 से लूं या सेंटर से लूं, क्योंकि मेरा लेंस बहुत थिन है तो भैया मेरी डिस्टेंस जो है वो बिल्कुल सही आएगी। नहीं तो कई बुक्स में वो टी लेकर फिर माइनस करते हैं, कॉम्प्लिकेटेड करते हैं, कोई जरूरत नहीं उसको कॉम्प्लिकेट करने की। अब आ जाओ यहां पर, ये रे जो है ये यहां आ गई और ये रे बिल्कुल सीधी आ रही, ठीक है। अब जब ये रे आगे बढ़ी यहां पर, अब हुआ क्या, इस जोन में क्या हुआ, इस जोन में यह हुआ कि रे जा रही है डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम की तरफ। देखो जूम्ड व्यू में देखो तुम्हें समझ में आएगा, ये रे जा रही थी ऐसी, ठीक है। अब ये रे जो है ये जा रही है म्यू टू से म्यू वन की तरफ, डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम। तो ये जो रे होगी ये अवे from नॉर्मल बैंड हो जाएगी, मगर नॉर्मल तो पता चले कि नॉर्मल है कहां। तो भाई ये वाली जो सरफेस है, दूसरी वाली सरफेस, ये इस साइड किसी स्फीयर का पार्ट होगी। अगर उस साइड के किसी स्फीयर का पार्ट होगी तो सेंटर ऑफ कर्वेचर यहां कहीं लाई करेगा, वो भी दिखा दूंगा अभी तुमको। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो लाइन आएगी वो ऐसा नॉर्मल बन जाएगी। तो यहां कहीं पर सेंटर ऑफ कर्वेचर है और वो से रेडियस जो आ रही है वो नॉर्मल है। Now the ray is going like this, ऐसी जाना चाह रही है, मगर क्योंकि डेंसर से रेयरर जा रही है तो वो थोड़ी सी अवे from नॉर्मल बैंड हो जाएगी। और जब वो अवे from नॉर्मल बैंड होगी, एक रे सीधी आ रही थी, एक रे फाइनली यहां से निकल कर आई, ये वाली रे, और अल्टीमेटली आपकी जो फाइनल इमेज बनेगी वो यहां पर आई पर बनेगी और ये आपकी फाइनल इमेज हो जाएगी। मगर जब आप दूसरी सरफेस को देख रहे हो तो मैंने कहा था ना, मैं टेढ़ा नहीं देखता, मेरी आंखें कैसा देखती हैं भाई, मेरी आंखें सीधे देखती हैं। अब रे यहां पर एक मिरर लगा दिया मैंने, है ना, यहां पर एक मिरर लगा दिया और मेरे पास यहां पर एक ऑब्जेक्ट होगी जो लाइट इमिट कर रही होगी, तो मुझे दिखेगी तो यहां ना, क्योंकि ये रेज आई इधर गई और इधर से मेरी आईज में आई, तो मुझे तो लग रहा है वहां पर है, जबकि ऑब्जेक्ट कहां पर थी, यहां पर।
जहां पर रेज होती हैं, जहां से रेज आती हैं, मेरी आंखें सीधे वहीं देखती हैं। तो यहां पर वही कहानी हुई कि ये जो ऑब्जेक्ट है, ये रेज ऐसी आ रही हैं, ये जो इंसिडेंट हो रही है रे इस वाली सेकंड वाली सरफेस पर, वो यहां से हो रही है। तो ये वाली रे तो इधर जा रही थी और एक रे सीधी आ रही है, तो ये सेकंड सरफेस को ये लगेगा कि I one पर एक ऑब्जेक्ट बैठी हुई है। एक्चुअली में है क्या ऑब्जेक्ट? नहीं है, वो वर्चुअल ऑब्जेक्ट है। क्यों? क्योंकि ऐसा लग रहा है कि एक रे यहां से उस पॉइंट की तरफ आ रही है, सिर्फ सेकंड वाले को देखो, इसको लग रहा है कि एक रे इधर आ रही है, एक रे इधर आ रही है। अब ये एक्चुअली में तो कहीं दूर तो मिल नहीं सकती, तो उसको ये लगेगा कि ऑब्जेक्ट जो है एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट यहां पर रखी है। मतलब कि सेकंड सरफेस के लिए पहली वाली सरफेस ने जो इमेज बना रही है वो ऑब्जेक्ट की तरह काम कर रही है, और ये ही इस पूरी के पूरे एक्सप्लेनेशन का सार था। तो अल्टीमेटली ये वो, ये वो वाला स्फीयर जो मैं तुमसे कह रहा था, ये वाला इस साइड का स्फीयर, इसका पार्ट ये हो गया, ये हो गया सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये बन गया नॉर्मल। अब आपकी बुक्स में ये वाली जो डिस्टेंस है ये are to लिखी होगी, यहाँ पर ये आर वन लिखी होगी, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस you है। ये फाइनली जो I one था ये काम कर रहा था as a object for second surface, finally image आपकी बनी थी आई पर, तो ये आपकी इमेज डिस्टेंस हो गई we. That's it. Diagram आपको समझ में आ गया है, और अगर ये समझ में आ गया तो यकीन मानो अब बूटी आपका पूरा क्वेश्चन खत्म कर देगी, अब सिर्फ और सिर्फ मैनिपुलेशन बचा है। तो जो अजम्पशंस हमने डिस्कस करे वो क्या थे? Lens is very thin, object is of point size, rays are very close to principal axis. क्यों? क्योंकि हमने रिफ्रैक्शन कर्व सरफेस के रिफ्रैक्शन का फॉर्मूला यूज करेंगे और वहां पर एंगल्स बहुत छोटे बनते थे, वो भी लिख सकते हो आप, और नहीं तो आपने मेंशन कर दिया कि rays are very close to principal axis, that's it. अब ये जो डायग्राम आपके सामने आया ये वो सिंपल वाला डायग्राम है जो आपको बनाना है। मैंने कहा था ना, देखो भाई बार बार नॉर्मल बनाने की जरूरत क्या है, अपन लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं और अपन ने देख भी लिया अच्छे से एक बार डिटेल में कि जो Convex होता है वो कन्वर्जिंग होता है। तो एक रे ये ऐसी चली गई और ये प्रिंसिपल एक्सिस की तरफ पहली बार ये बेंड हो गई। जब ये बेंड हुई तो ये यहां जा रही थी और एक रे बिल्कुल स्ट्रेट आ गई। तो यहां पर पहले वाले ने इमेज कहां पर बनाई, I one पर बनाई। और ये जो इमेज बनी I one पर, क्योंकि एक रे यहां से आ रही है और एक रे बिल्कुल सीधी आ रही है, तो सेकंड वाली सरफेस को लगेगा ये I one जो है ये उसके लिए ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस है, ऑब्जेक्ट है, वर्चुअल ऑब्जेक्ट है। तो फाइनली ये रे यहां पर ऐसे और कन्वर्ज हो जाएगी नीचे की तरफ और बेंड हो जाएगी, और यहां आई पर ये जो फाइनली एक ऑब्जेक्ट रे आ रही थी और ये वाली जो रेज आ रही है यहां फाइनली बना देंगी इमेज। ये डिस्टेंस हो गई वी, ये डिस्टेंस हो गई यू, ये डिस्टेंस हो गई अपने पास we one जहां पर अपन का इंटरमीडिएट बन रहा था, म्यू टू लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, म्यू वन बाहर वाले मीडियम का है, दोनों तरफ मीडियम हमारा सेम है। तो अब चल जाते हैं अपन बूटी जोन में।
नाउ बूटी जोन क्या बोल रहा है, रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेस का फॉर्मूला क्या था, mu two minus mu one upon R is equal to mu two by V minus mu one by U. पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो जरूर देख लो, लेंस मेकर चुटकियों में हो जाएगा। अब अगर आप देखो तो पहले वाले ने जो इमेज बनाई I one, वो दूसरे वाले के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम कर रही थी। Image form by surface one act as a as a object for surface two, तो ये बूटी का ही पॉइंट है। और यहां पर अब आप क्या करोगे, पहले आप जा रहे थे म्यू वन से म्यू टू, वन से टू में घुस रहे थे, अब आप जाओगे टू से वन। तो इसीलिए अब आप जब पहली बार आपने इस सरफेस पर रिफ्रैक्शन का फॉर्मूला लगा दिया, mu two minus mu one upon R is equal to mu two by V minus mu one by U, यहां पर वी क्या होगा, we one, क्योंकि पहले वाले के लिए इमेज बन रही थी I one पे, तो ये हो गया वी की जगह पर आ जाएगा we one, are की जगह पर आ जाएगा आर वन, और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस तो यू ही है। अब सेकंड वाली सरफेस पर जब आप आओगे तो सेकंड वाली सरफेस पर ये जो I one है ये इमेज की तरह काम कर रहा है, ठीक है। फिर से रिफ्रैक्शन, अब आप जा रहे हो म्यू टू से म्यू वन, जब आप म्यू टू से म्यू वन में जा रहे हो तो भाई आपको सिर्फ आप इतना करना है और काम खत्म हो जाएगा। म्यू टू की जगह म्यू वन इस फॉर्मूले में, म्यू वन की जगह म्यू टू कर देना, इमेज डिस्टेंस होगी v, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो जाएगी we one. Object we one पर है क्योंकि, और इमेज कहां पर है, वी पर है। और बस फिर उसके बाद ये we one तो हमें चाहिए ही नहीं था, हमें तो यूवी के टर्म्स में चाहिए था, तो इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देना, तुम्हारा डेरिवेशन खत्म हो जाएगा। और यहां पर तुम्हारी बूटी भी खत्म हो गई। तो देखो भाई डेरिवेशन आपके सामने अब ये रहा। पहली surface X P one Y, अब नोट करना दो से तीन मिनट लगेंगे, ज्यादा नहीं लगने वाले, कॉन्सेप्ट सीख लिया क्योंकि तुमने। अब देखो एक्स पी वन वाई, अगर इस सरफेस के लिए देखें तो आप म्यू वन से म्यू टू जा रहे हो, रे, रे, जो आपकी रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो आर वन है, सो ये हो जाएगा mu two minus mu one upon R one. और यहां पर आपके पास ऑब्जेक्ट डिस्टेंस तो यू ही है, इमेज डिस्टेंस जो है वो we one है। क्यों है? क्योंकि आपकी पहली वाली सरफेस के कारण इमेज बन रही थी I one पे, वो we one. तो ये हो गई आपकी equation number one. Now what, now अब आप कहां से कहां जा रहे हो, अब आप जा रहे हो म्यू टू से म्यू वन, सेकंड वाली सरफेस के लिए X, P two and Y. अगर यहां देखोगे आप तो म्यू टू को मैंने क्या कहा था, बूटी क्या बोलती है, क्योंकि अब आप म्यू टू से म्यू वन जा रहे हो तो म्यू टू की जगह म्यू वन, म्यू वन की जगह म्यू टू, कहानी खत्म। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस तो अब we one है क्योंकि ये ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा और आपकी इमेज डिस्टेंस है वी, तो mu one minus mu two upon R two, क्योंकि सेकंड सरफेस है, is equal to mu two की जगह पर देखो म्यू वन, ये भी इंटरचेंज हो गए थे, म्यू टू की जगह म्यू वन, म्यू वन की जगह mu two, radius of curvature R two है, म्यू टू की जगह म्यू वन, इमेज डिस्टेंस क्या है we, minus mu one की जगह पर म्यू टू, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या है we one. अब मुझे क्या नहीं चाहिए था, मुझे नहीं चाहिए था we one, तो मैंने कहा यहां पर माइनस का mu two by V one, यहां पर प्लस का mu two by V one, कहा था क्या कर देना, ऐड कर देना। लो भाई ऐड कर दिया, हो गया ऐड।
जैसे ही ऐड हुआ mu two minus mu one upon R one पहले वाले का, mu one minus mu two upon R two दूसरे वाले का, इज इक्वल टू पहले वाले में क्या था mu two by V, V one minus mu one by U, और दूसरे वाले में था mu one by V minus mu two by V one. अब ये दोनों हो जाएंगे आपके कैंसिल, ये वाला पार्ट एंड ये वाला पार्ट। यहां से माइनस को कॉमन ले लो क्योंकि mu two minus mu one, यहां mu one minus mu two था, तो आपस में इंटरचेंज कर दो इन दोनों को। तो जैसे ही चेंज करोगे बीच में आ जाएगा माइनस, क्यों? क्योंकि ये हो जाएगा mu two minus mu one, one upon R one minus one upon R two. इन दोनों में से ये दोनों बचे, इन दोनों में से क्या कॉमन आ गया? म्यू वन कॉमन आ गया। क्या बचेगा? Mu one by V minus mu two, mu one by U, और म्यू वन कॉमन आ गया, one upon V minus one upon U. अच्छा, आपने म्यू वन कॉमन ले लिया था, यहां पर देखो mu two minus mu one common, क्या बचेगा? One upon R one minus one upon R two, ये भी हो गया। अगर ये भी हो गया तो अगर आप u की वैल्यू ऑब्जेक्ट अगर इंफिनिटी पर हो तो हमें यह पता है कि इमेज कहां बनती है, फोकस पे बनती है। प्लीज यहां पर अवॉइड करना one upon V minus one upon U is equal to one upon F, उसको अवॉइड करना, क्योंकि अभी लेंस बना रहे हो तुम लेंस वाले फॉर्मूले को यूज नहीं कर सकते, तो लेंस मेकर्स फॉर्मूले में लेंस फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते, पॉइंट टू बी नोटेड। और यहां पर कभी भी मैंने साइन कन्वेंशन नहीं रखा। क्यों नहीं रखा? इसीलिए नहीं रखा क्योंकि मैं एक फॉर्मूले से फॉर्मूला ड्राइव कर रहा हूं। जब फॉर्मूले से फॉर्मूला ड्राइव करते हैं तो उस फॉर्मूले में तुमने पहले ही साइन कन्वेंशन रख लिया था, इसीलिए यहां साइन कन्वेंशन रखने की आवश्यकता नहीं है। तो अब आपके पास आ गया mu two minus mu one, one upon R one minus one upon R two, mu one common, one by V minus one by U, object is at infinity, image is at focus, V की जगह पर एफ, यू की जगह पर आपने रख दिया इंफिनिटी, ये देखो you infinity बन गया और वी एफ बन गया, और ये जो म्यू वन था ये डिवाइड में आ गया इधर, तो ये हो जाएगा mu two minus mu one upon mu one, separate कर दो, mu two by mu one minus mu one by mu one, अलग अलग कर दिया बेस को, तो ये म्यू वन से म्यू वन कैंसिल होके वन बन जाएगा। नाउ वी all नो, हम सब जानते हैं कि mu two by mu one is basically one mu two, absolute और रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाला फॉर्मूला जो अपन यूज करते थे, तो यहां पर ये बन जाएगा mu two by mu one is basically equal to one mu two, one upon F यहां पर बचा था क्योंकि वन अपॉन इंफिनिटी तो जीरो हो गया था। सो नाउ इस चीज को यहां लिख देता हूं, one upon F one mu two minus one, one upon R one minus one upon R two, ये आपके सामने आ गया एक सुंदर सा लेंस मेकर्स फॉर्मूले का डेरिवेशन। बूटी जो दी थी भूल मत जाना, क्या थी? पहले एक सरफेस, एक सरफेस ने जो इमेज बनाई वो दूसरी वाली सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रही थी, and that's it, done डना डन डन, डेरिवेशन ओवर हो गया। दो बार कर्व सरफेस के रिफ्रैक्शन का फॉर्मूला लगाओ, दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दो, क्यों साइन नहीं रखे? क्योंकि फॉर्मूले से फॉर्मूला ड्राइव कर रहे हैं, इसलिए साइन रखने की आवश्यकता नहीं है। सो इस वीडियो में बाबा जी की तरफ से तो इतना ही, मगर कीप सपोर्टिंग अस, जितने ज्यादा हो सकता है लोगों से शेयर करते रहो, क्योंकि हम जो आपको कंटेंट दे रहे हैं वो आपको भी पता है कि कितना ज्यादा काम का है, कितना प्रिसाइज है और कितना to द पॉइंट है कि सीधे सीधे यहीं से क्वेश्चन आने वाले हैं exam में। तो सबका भला करते चलो, सपोर्ट करते चलो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय।